यूरोप में विश्व स्वास्थ्य संगठन के शीर्ष अधिकारी ने मंगलवार को सरकारों को ओमिक्रॉन वेरिएंट के चलते पूरे यूरोपीय महाद्वीप में कोरोना वायरस के मामलों में महत्वपूर्ण वृद्धि के लिए तैयार रहने के लिए कहा है। ओमिक्रॉन पहले ही कई देशों पर हावी हो चुका है। ऐसे में WHO के स्थानीय निदेशक डॉक्टर हेंस क्लूज ने वियना में प्रेस कॉन्फ्रेंस की और कहा कि हम एक और तूफान को आते हुए देख सकते हैं। उन्होंने कहा कि कुछ ही सप्ताह में ओमिक्रॉन महाद्वीप के और अन्य देशों में भी हावी हो जाएगा, जिसके चलते पहले ही बुरे दौर से गुजर रही स्वास्थ्य व्यवस्थाएं और ज्यादा प्रभावित होंगी। उन्होंने कहा कि ओमिक्रॉन WHO के यूरोपीय महाद्वीप में कम से कम अड़तीस सदस्य देशों में पाया जा चुका है। ब्रिटेन, डेनमार्क और पुर्तगाल में ये पहले ही हावी हो चुका है। उन्होंने कहा कि पिछले सप्ताह पूरे यूरोपियन यूनियन में कोरोना वायरस के चलते सत्ताईस हजार लोगों की जान चली गई थी और उससे छब्बीस लाख अतिरिक्त मामले भी सामने आए थे। हालांकि इन मामलों में सभी वेरिएंट्स के संक्रमण के मामले थे। उन्होंने कहा कि ये संख्या पिछले साल इस अवधि की तुलना में चालीस प्रतिशत ज्यादा है। तो ओमिक्रॉन का लगातार खतरा बढ़ता जा रहा है पूरी दुनिया में, लेकिन घबराने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत नहीं है, क्योंकि सावधानी अगर बरती जाएगी तो ओमिक्रॉन को आसानी से मात दी जा सकती है। देश में जानलेवा कोरोना वायरस का ओमिक्रॉन वेरिएंट खतरनाक तरीके से बढ़ रहा है। ये सिर्फ पांच दिनों में ओमिक्रॉन से संक्रमितों की संख्या चार गुना बढ़कर दो सौ सोलह पर पहुंच चुकी है। महाराष्ट्र में अब तक ओमिक्रॉन से सबसे ज्यादा पैंसठ केस सामने आ चुके हैं। साथ ही आपको बता दें, दिल्ली में अब तक चौवन लोग इस खतरनाक वेरिएंट की चपेट में आ चुके हैं। ओमिक्रॉन के खतरे को देखते हुए विश्व स्वास्थ्य संगठन ने भी लोगों से नए साल पर इकट्ठा होकर जश्न मनाने की अपील नहीं की, की है कि जश्न ना मनाएं इकट्ठा होकर। साथ ही आपको ये भी बता देते हैं कि अभी भारत में कल बात की जाए तो दो सौ के करीब मामले थे, लेकिन अब ये बढ़कर दो सौ सोलह हो चुके हैं। दरअसल क्रिसमस अब बेहद नजदीक है और साल दो हज़ार इक्कीस भी खत्म होने जा रहा है। कोरोना के डर के हटने से बाजारों में रौनक है, लोग घूमने निकले हुए हैं, लेकिन कोरोना नियम यानी कि मास्क और सामाजिक दूरी का कोई पालन नहीं कर रहा है। महानगरी मुंबई में धारा एक सौ चौवालीस के बाद भी बेपरवाह लोगों की भीड़ सड़कों और बाजारों में दिख रही है। मुंबई में महीने के अंत यानी कि इकतीस दिसंबर तक धारा एक सौ चौवालीस लगाई गई है। उधर सरकार की तरफ से ये सख्त निर्देश दे दिए गए हैं कि कोई भी व्यक्ति अगर सरकारी नियमों की अवहेलना करते हुए पाया गया तो उस पर कार्रवाई की जाएगी। तो ऐसे में भारत में लगातार आपको बता दें कि ओमिक्रॉन का खतरा तो बढ़ता जा रहा है, लेकिन ओमिक्रॉन से डरने की जरूरत नहीं है, सावधान और सतर्क रहने की जरूरत है।
दिल्ली में ओमिक्रॉन के केस काफी तेजी के साथ बढ़ रहे हैं। ऐसे में सरकारें अपने अपने स्तर पर लोगों को जागरूक कर रही हैं। इसी क्रम में दिल्ली मेट्रो ने भी लोगों को मास्क को लेकर जागरूक करने के लिए एक अजीब तरीका निकाला है। दिल्ली मेट्रो ने ट्विटर हैंडल से ट्वीट किया कि जैसे भटूरे के लिए छोले हैं, उसी तरह सेफ होने के लिए मास्क जरूरी है। कोरोना की पहली लहर के बाद से ही आपको बता दें कि मेट्रो का परिचालन बंद होने की वजह से डीएमआरसी को करोड़ों का राजस्व घाटा हुआ है। अब कोरोना से बचाव की जानकारी देते हुए दिल्ली मेट्रो ने मास्क लगाए एक पैसेंजर को तीर से संकेत देते हुए बताया है। दरअसल मेट्रो से हर रोज लाखों लोग सफर करते हैं, लिहाजा कोई चांस न लेते हुए जागरूकता पर बल दिया जा रहा है। भारत में ओमिक्रॉन के 200 से ज्यादा मामले सामने आ चुके हैं। सबसे ज्यादा केस मुंबई और दिल्ली से ही हैं। इन दोनों ही राज्यों में आपको बता दें कि दिल्ली में चौवन हैं तो साठ से ज्यादा महाराष्ट्र में मिल चुके हैं। ऐसे में देश की राजधानी में ओमिक्रॉन मरीजों की बढ़ती संख्या के बीच तीसरी लहर का भी खतरा मंडरा रहा है। एक तरफ दिल्ली में कोरोना के मामले भी रफ्तार पकड़ रहे हैं, तो वहीं दिल्ली सरकार दूसरी लहर में बनाए गए स्थायी हॉस्पिटल को एक्टिवेट करने में जुटे हुए हैं। पूर्वी दिल्ली में कॉमनवेल्थ विलेज में खास कोरोना वार्ड भी तैयार किया गया है। इस वार्ड में ऑक्सीजन बेड्स के साथ साथ गंभीर स्थिति से निपटने की तैयारी भी की गई है। तो बार बार आपको तस्वीर हम दिखा रहे हैं जो डीएमआरसी की तरफ से यही तस्वीर ट्वीट की गई है और इसमें लिखा है, जैसे छोले भटूरे के लिए छोले बहुत जरूरी हैं, ऐसे ही कोरोना से सेफ रहने के लिए मास्क जरूरी है।